एक घने जंगल में एक पेर पर मुर्गा रहा करता था वह रोज सुबर सूरज निकलने से पहले उठ जाता था उठने के बाद वह जंगल में दाना पानी चुबने के लिए चला जाता था और शाम होने से पहले वापस लोट आता था उसी जंगल में एक चालाक लोमली भी रहती थी वो रोज मुर्गे को देखती और सोचती कितना बड़ा और बड़िया मुर्गा है अगर यहां मेरे हाथ लग जाए तो कितना स्वादिष्ट भोजन बन सकता है लेकिन मुर्गा कभी भी उस लोमली के हाथ नहीं आता था एक दिन मुर्गे को पकड़ने के लिए लोमली ने एक तरखीब निकाली वो उस पेल के पास गई जहां मुर्गा रहता था और कहने लगी अरे ओ मुर्गे भाए क्या तुम्हें खुश खबरी मिली जंगल के राजा और हमारे बड़ों ने मिलकर सारे लड़ाई जगड़े खत्म करने का फैसला किया है आज से कोई जानवर किसी दूसरे जानवर को नुकसान नहीं पहुँचाएगा इसी बात पर आओ नीचे आओ हम गले लगकर एक दूसरे को बधाए दें लो मली की यह बात सुनकर मुर्गे ने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा और कहा अरे वाह लो मली बहन ये तो बहुत अच्छी ख़बर है पीछे देखो शायद इसलिए हम से मिलने हमारे कुछ और दोस्त भी आ रहे हैं लो मली ने हैरान होकर पूछा दोस्त कौन दोस्त मुर्गे ने कहा अरे वो शिकारी कुत्ते वो भी अब हमारे दोस्त है न कुत्तों का नाम सुनते ही लो मली ने न आव देखा न ताव और उनके आने की उल्ती दिशा में दोड़ पड़ी मुर्गे ने हस्ते हुए लो मली से कहा अरे अरे लो मली बहन कहा भाग रही हो अब तो हम सब दोस्त है न हाँ हाँ दोस्त तो है लेकिन शायद शिकारी कुत्तों को अभी तक ये खबर नहीं मिली है ये कहते हुए लो मली वहां से भाग निकली और मुर्गे की सूच बूज की वज़े से उसकी जान बच गई बच्चों, चतुर मुर्गा और चालक लो मली की कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि किसी भी बात पर आसानी से विश्वास नहीं करना चाहिए और चालक लोगों से हमेशा सावधान रहना चाहिए